नमस्कार दोस्तों, मैं हूं महेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं pharmacist Care. और आज का टॉपिक है phensedyl Dx syrup. इस वीडियो में बात होगी इस syrup के बारे में डिटेल में जानकारी, इस syrup के क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है, और इस syrup को कैसे लिया जाता है और इसकी डोजेज क्या क्या है। इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें ताकि इस syrup के बारे में कोई भी जानकारी आप मिस ना कर पाएँ। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर एक नई वीडियोस का नोटिफिकेशन फटाक से आप तक पहुंच सके। चलिए शुरू करते हैं। Phensedyl Dx ये इस Cough syrup का ब्रांड नेम है जो हर एक कंपनी अपना अलग अलग ब्रांड नेम यूज़ करती है। वैसे इस दवाई को जैसे कि dextromethorphan hydrobromide and chlorpheniramine maleate, ये दोनों कंटेंट वाली आ, मार्केट में आपको हज़ारों लाखों दवाइयाँ मिल जाएगी। तो हर एक कंपनी के द्वारा जो मैन्युफैक्चर की गई दवाई है उसका ब्रांड नेम अलग अलग होता है। हर एक कंपनी अपने अपना ब्रांड नेम अलग से रखती है जिससे कि उस उस कंपनी की पहचान हो सके या उस कंपनी के द्वारा दवा बनाई गई दवाई की ब्रांड के नाम से पहचान होती है। और इस दवाई को एबट कंपनी के द्वारा बनाया गया है, जो कि इसके नीचे मेंशन किया हुआ है एबट। इस Cough syrup में इम्पोर्टेंट ये है कि इसके अंदर दो कंटेंट है और दोनों ही सूखी खांसी में काम आने वाले कंटेंट है। जो पहला कंटेंट है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड, जो कि टेन एम जी है इस syrup के अंदर, और जो दूसरा कंटेंट है क्लोरफेनार्मिन मेलेट, जो टू एम जी है इस syrup के अंदर। डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड ये Cough को रिलीव करता है, मतलब खांसी को कम करने का काम करता है। और जो क्लो क्लोरफेनार्मिन और दूसरा जो कंटेंट है क्लोरफेनार्मिन मेलेट, ये नाक में पानी आना, छींक वगैरह, सर्दी जुकाम के सिम्टम्स को कम करता है। इस syrup का यूज सूखी खांसी में या फिर एलर्जिक Cough हो, मतलब छींक आने वाली ऐसी खांसी हो, या फिर सर्दी जुकाम के लिए भी ये बेहतरीन दवा है। इसमें इस दवाई का सर्दी जुकाम में नाक का बहना, छींक आना, आंखों में पानी आना आदि समस्याओं में बहुत ही शानदार रिजल्ट है इस syrup के। इस Cough syrup का यूज़ भी डॉक्टर की सलाह के अनुसार किया जाता है। डॉक्टर के द्वारा इस दवाई को किसी भी एज वाले पेशेंट्स को दिया जा सकता है। डॉक्टर इस दवाई को डोज को डॉक्टर इस दवाई की डोज को पेशेंट्स के बॉडी, एज, वेट के हिसाब से डिजायर करते हैं। इस दवाई को दिन में दो या तीन बार यूज़ किया जाता है। जैसी Cough हो उस हिसाब से इस दवाई का यूज़ किया जाता है। जो डॉक्टर को जैसा उचित लगे उस हिसाब से दवाई को डोज फिक्स की जाती है। बॉडी वेट एज के हिसाब से, बॉडी वेट और एज के हिसाब से इस दवाई को फिक्स किया जाता है। और उसके बाद इस दवाई को कितने टाइम लेना है, कितने टाइम पेशेंट को देना है, ये डॉक्टर के द्वारा फिक्स किया जाता है।
इस दवाई के बारे में अगर आप सेवन करने से पहले किसी डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें या फिर फार्मासिस्ट से सलाह ज़रूर लें। और इस दवाई का सेवन या यूज़ करने से पहले इसके ऊपर जो लेबल दिया हुआ है उसको फॉलो ज़रूर करें। और इस दवाई का सेवन बिना पानी के करना चाहिए। वैसे किसी भी Cough syrup का यूज़ बिना पानी के करना चाहिए। It should be taken without draught of water. मतलब जैसे कि इस दवाई को दो ढक्कन लेना है, मतलब टेन टेन एम एल लेना है, तो इस दवाई को लेने के बाद ऊपर पानी नहीं पीना चाहिए, जिससे कि Cough syrup गले से नीचे उतर जाती है और ये ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होती है। Cough syrup का काम थ्रोट के अंदर ही होता है, जो थ्रोट के अंदर इन्फेक्शन होता है उसमें काम करती है। अगर वो Cough syrup पानी के साथ नीचे बह जाएगी, मतलब इंटेस्टाइन या स्टोमक पे पहुंच जाएगी, तो ज़्यादा इफेक्ट नहीं करेगी। इसलिए इस syrup का यूज़ बिना पानी के किया जाता है। It should be taken without draught of water. इस Cough syrup की market price one hundred five point two eight rupees है। अब हम बात करते हैं इसके मेन यूजेज क्या है, जो इस Cough syrup का यूज़ किस किस बीमारी में या किस खांसी में किया जाता है। वैसे सामान्यतः इस दवाई का यूज़ ड्राई Cough में किया जाता है, सूखी खांसी में किया जाता है। एलर्जी Cough हो या फिर गले में खराश हो, गले में इरिटेशन हो, गले में खुजली हो, या कोल्ड एंड फ्लू मतलब सर्दी जुकाम में नाक का बहना वगैरह हो तो भी इस दवाई का यूज़ किया जा सकता है। और काली खांसी हो तो भी इस दवाई का यूज़ किया जाता है। या फिर ऐसी खांसी हो जो आपको रात में ज़्यादा परेशान करती है तो इस दवाई का आप एक बार उपयोग करके देखिए, ये दवाई आपके लिए रामबाण साबित हो सकती है। इस दवाई को बलगम वाली खांसी या फिर चेस्ट पेन वाली खांसी हो, चेस्ट के अंदर Cough जमा हो रखा हो काफ़ी टाइम से, तो इस ऐसी खांसी या ऐसे डिजीज़ में इस दवाई का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया जाता है। इस दवाई का यूज़ प्रेग्नेंट लेडीज़ में भी किया जा सकता है और ब्रेस्ट फीडिंग मदर में भी किया जाता है, क्योंकि इसके अंदर जो कंटेंट है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड एंड जो क्लोरफेनारमिन मेलेट है, ये दोनों कंटेंट प्रेगनेंसी में बिल्कुल सेफ है, क्योंकि ये दोनों कंटेंट है जो न्यूबॉर्न बेबी को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। और अंत में हम बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। इस दवाई के साइड इफ़ेक्ट्स भी ना के बराबर है। अगर इसमें जो मौजूद कंटेंट है जैसे कि dextromethorphan hydrobromide and chlorpheniramine maleate है, इन दोनों कंटेंट से अगर किसी स्पेशल पेशेंट्स के अंदर एलर्जी हो, इन दोनों कंटेंट इन दोनों कंटेंट से किसी पेशेंट को एलर्जी हो तो साइड इफ़ेक्ट्स नॉर्मल देखे जा सकते हैं, जैसे अपसेट स्टोमक है और स्लीपनेस है। अपसेट स्टोमक मतलब कि पेट के अंदर दर्द रहना, भूख न लगना और उल्टी या वॉमिटिंग भी हो सकती है। स्टोमक एकदम अपसेट रहता है, बराबर काम नहीं करता है डाइजेशन सिस्टम वगैरह। और दूसरा जो है साइड इफ़ेक्ट्स है मेन जो स्लीपनेस है। स्लीपनेस का मतलब नींद ना आना और शरीर पूरा नशे टाइप रहता है दिन भर। इस वीडियो में phensedyl D X cough syrup के बारे में जो जानकारी दी गई है मेरे द्वारा, उससे आपको अगर थोड़ी बहुत भी सीखने को कुछ मिला है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी।
और आपको किसी दूसरे टॉपिक पर जानकारी चाहिए तो भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं ताकि हम उसके बारे में वीडियो अपलोड कर सकें।